नवश्कार निउस्डूम पोस्ट में आप सभी कस्वागत है शारुक खान की पठान एक दिन पीते ही नए रिकॉर्ड सेट कर देती है बर फिर से पठान फिल्म ने नया रिकॉर्ड अपने नाम दर्श कर दिया अधित्य चोप्रा ने पठान फिल्म की रिलीज से पहले एक होश्णा की थी कि वो अब वायर अफ यूनिवर्स का निर्मार कर रहे है और इस यूनिवर्स का हिस्सा पठान सलमान खान की फिल्म ट्राइगर फ्रेंशाइजी और रितिक रौशन की वार फिल्म होगी अब पठान फिल्म की जबरदर सफलता के बाद वायर अफ यूनिवर्स ने जहां देश में तो रिकॉर्ड बनाया ही है वहीं पठान एक ऐसी फिल्म बन रही है जो देश के साथी साथ विदेश में रिकॉर्ड बना रही है यहां हम आपको बताएंगे पठान फिल्म ने अ ग्रॉस कलेक्शन कर लिया है। इसके अलावा अब फिल्म साथ सो करॉन रुपए के ग्रॉस कलेक्शन की ओर बढ़ रही है। वायरफ इस्पाई उनिवर्स में बनने वाली टाइगर जिन्दा है ने करीब 569 करॉन रुपए का वर्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन, वार फिल्म ने करीब 470 करॉन रुपए का वर्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन, एक थर टाइगर ने 318 करॉन रुपए का ग्रॉस कलेक्शन वर्ड वाइड किया था और पठान फिल्म ने 660 करों रुपय का वर्ड वाइड क्रॉस क्लेक्शन किया है जो पिछले सभी फिल्म होकिया पिक्षा ज़्यादा है इसके अलबा अगर overseas में पठान फिल्म की कमाई के बारे में बात करें 257 करोन रुपे का बिजनेस विदेश रे किया है पठान पहली ऐसी हिंदी फिल्म बनी है जिसने विदेश में रिकॉर्ड बनाया है पठान फिल्म अभी भी बॉक्स आफिस पर चल रही है और उमीद करते हैं कि फिल्म आगे और भी रिकॉर्ड बनाएगी पठान फिल्म ने हिंदी भासा में करीब 336 करोन रुपे का कारोबार कर लिया है अपने दूसरे पुद्धिवार में फिल्म ने करीब 17 करोन 50 लाख रुपे का कारोबार किया है फिल्म अब 400 करोन रुपे के क्लब में शामिल होने का रुप कर रही है जिस हिसाब से आने वाले दिनों में कोई बड़ी फिल्म रिलीज नहीं हो रही है ऐसे में पठान फिल्म और भी बड़ा कलेक्शन कर सकती है और रिकॉर्ड बना सकती है अगर आपको ये वीडियो पसंद आयो तो कॉमेंट करें वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद